स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर। मास्टर सुभाष का आप सभी को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद अब बहुत अच्छे हैं। इस वीडियो में हम कंप्लीट कवर करेंगे भारत का करंट अफेयर, जिसके अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सभी को हम कवर करेंगे एक सिंगल वीडियो के अंदर, जो आपको काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा आपके जो अभी SSC GD का एग्ज़ाम चल रहा है उसके लिए। साथ ही नेक्स्ट मंथ में जो राजस्थान CET का एग्ज़ाम होने वाला है उसके अंदर, और आने वाले जितने भी एग्ज़ाम हैं, Delhi Police हुआ, इसके अलावा जितने भी एग्ज़ाम होंगे आपके सीएचएसएल का एग्ज़ाम होगा, उन सभी एग्ज़ामों के अंदर आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी इस वीडियो से। एक सिंगल वीडियो में आपको कंप्लीट करंट अफेयर मिलेगा इंडिया का। तो स्टार्ट करते हैं भारत एवं विश्व में प्रथम। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वन लाइनर जो फैक्ट हैं एसएससी का, एसएससी के काफ़ी फेवरेट हैं, और जो स्टेट के एग्ज़ाम हैं उनके अंदर भी यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं बार बार। तो स्टार्ट करते हैं। आपका जो पहला है, भारत का पहला गोल्ड एटीएम खोला गया है हैदराबाद के अंदर। अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य तमिलनाडु। भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष पीटी उषा। भारतीय सेना की पहली महिला स्काई ड्राइवर लॉन्स नायक मंजू। दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र टसिंगंग हिमाचल प्रदेश, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्टार लगा लेना इस क्वेश्चन के, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा आपसे। नगरपालिका बॉन्ड की जारी, नगरपालिका बॉन्ड को जारी करने वाला पहला शहर है वडोदरा। पूरे राज्य में सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला राज्य है केरल। सौ प्रतिशत हर घर जल घोषित राज्य है गुजरात। भारत का पहला सौर ऊर्जा संचालित गांव है मोढेरा गुजरात। गति शक्ति पोर्टल लॉन्च करने वाला पहला राज्य गुजरात। देश का पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत पालमपरा केरल है। जनजातियों का विश्व विश्व कोष जारी करने वाला पहला राज्य ओडिशा बन गया है। हर घर आरओ जल वाला पहला गांव भारोतोल गांव उत्तर प्रदेश का है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। केरल की पहली महिला, पहली आदिवासी महिला एयर होस्टेज है गोपिका गोविंद। खाद्य सुरक्षा एटलस वाला तीसरा भारतीय राज्य है झारखंड। देश का सबसे बड़ा रबर डैम गया बिहार में बनाया गया है। नेक्स्ट है फिर भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय तेलंगाना के अंदर। हर घर जल प्रमाणन प्राप्त करने वाला पहला राज्य गोवा बन गया है। भारत का पहला स्वदेश निर्मित विमान वाहक पोत है आईएनएस विक्रांत। गूगल द्वारा यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला प्रथम शहर है औरंगाबाद। अपनी खुद की इंटरनेट सुविधा वाला पहला राज्य केरल बन गया है। भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू।
भारत की पहली बालिका पंचायत का गठन किया गया है गुजरात के अंदर। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो शहर कोलकाता बन गया है। देश का पहला ग्रीनफील्ड अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र पूर्णिया में। वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर है आगरा। हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला जामताड़ा झारखंड का। भारत का पहला अमृत सरोवर रामपुर उत्तर प्रदेश में। जंगली जानवरों को कानूनी अधिकार देने वाला पहला राज्य, पहला देश इक्वाडोर बन गया है। भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत पालीग्राम जम्मू कश्मीर का। डिजिटल प्रणाली से लैस बस सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र है। भारत की पहली कागज रहित राज्य विधानसभा है नागालैंड। भारत का पहला वर्ल्ड पीस सेंटर है गुरुग्राम हरियाणा। भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम गोवा के अंदर। कोविड नाइन्टीन डीएनए वैक्सीन लगाने वाला पहला देश भारत। विश्व का सबसे बड़ा इग्लू कैफे जम्मू कश्मीर के अंदर। भारत का पहला जल मेट्रो परियोजना वाला शहर कोचीन केरल। भारत का पहला हेली हब गुरुग्राम हरियाणा। भारत के पहले निजी तौर पर निर्मित क्रायोजेनिक रॉकेट हैं धवन फर्स्ट। विश्व का पहला ड्यूअल मोड व्हीकल लॉन्च करने वाला देश है जापान। भारत का पहला सैनिटरी नैपकिन मुक्त गांव है कुंबालांगी गांव केरल का। भारत का पहला खाद्य सुरक्षा संग्रहालय तंजावुर तमिलनाडु का। भारत निर्मित पहली ओमिक्रॉन किट है ओमिश्योर। भारत का पहला एलपीजी सक्षम और धूम्रपान मुक्त राज्य हिमाचल प्रदेश। भारत का पहला क्रिप्टो करेंसी इंडेक्स का नाम है आईसी पंद्रह। भारत का पहला स्वदेशी सर्वर रुद्र सीडेक द्वारा निर्मित। देश की पहली mobile honey processing van Sinora गांव गाजियाबाद। उड़ीसा का पहला बाल विवाह मुक्त जिला गंजाम जिला उड़ीसा। भांग की खेती को वैध घोषित करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। दालचीनी की खेती शुरू करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। भारत का पहला डुडांग संरक्षण रिजर्व है तमिलनाडु। ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। साढ़े चार दिन का कार्य सप्ताह करने वाला दुनिया का पहला देश यूएई। सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला पहला राष्ट्रीय उद्यान काजीरंगा असम का। भारत का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र केरल के अंदर।
भारत का पहला ओपन रॉक संग्रहालय हैदराबाद, तेलंगाना। भारत का पहला कागज रहित उच्च न्यायालय केरल उच्च न्यायालय। सौ परसेंट पेपर लेस होने वाला पहला देश दुबई बन गया है। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन का पहला मामला दक्षिणी अफ्रीका में देखा गया। कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ओमिक्रॉन से पहली मृत्यु ब्रिटेन में हुई। भारत में ओमिक्रॉन का पहला मामला कर्नाटक में मिला। भारत का पहला वाटर प्लस शहर इंदौर, मध्य प्रदेश है। भारत का पहला टीबी मुक्त केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप बन गया है। भारत का पहला घास संरक्षण केंद्र है रानीखेत, उत्तराखंड। भारत का पहला एरोमेटिक गार्डन लालकुआ हल्द्वानी, उत्तराखंड है। भारत की पहली वन्यजीव डीएनए प्रयोगशाला नागपुर, महाराष्ट्र है। भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर है कांडला, गुजरात। देश का पहला ग्रीन अनाज एटीएम है गुरुग्राम, हरियाणा के अंदर। भारत की पहली शतरंज अकादमी भुवनेश्वर, उड़ीसा में खुली है। इथेनॉल प्रमोशन नीति अपनाने वाला पहला राज्य बिहार बन गया है। विश्व का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर फॉर्म सिंगापुर का। भारत की पहली पोर्ट टैक्सी सेवा की शुरुआत हुई है नोएडा से फिल्म सिटी तक। भारत का पहला पूर्ण विद्युतीकृत रेलवे जोन है पश्चिमी मध्य रेलवे। भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र है तेलंगाना। माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाला युवा है विराट चंद्रा। देश का पहला बाजरा अनुसंधान संस्था बाड़मेर, राजस्थान के अंदर। भारत का पहला crypto gaming garden Dehradun, Uttarakhand का। भारत का पहला चीनी संग्रहालय शिवाजीनगर, पुणे में। भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र है रानीखेत, उत्तराखंड के अंदर। तो ये कंप्लीट होते हैं हमारे एक टॉपिक जो भारत के एवं विश्व के प्रथम जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हो सकते थे वो सारे हमने इसके अंदर कवर कर कवर कर लिए हैं। अगर आप वीडियो के ऊपर पहली बार हैं तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी सीरीज का जो दूसरा टॉपिक है वो कवर करेंगे हम ब्रांड एम्बेसडर। जितने भी महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर हैं उन सभी को हम एक वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे, जो आपकी SSC GD के जो एग्ज़ाम है उसके अंदर बार-बार हर शिफ्ट के अंदर एक क्वेश्चन इससे पूछा जा रहा है आपसे। पूमा इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं अनुष्का शर्मा। नॉइस के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। उत्तराखंड राज्य के ब्रांड एम्बेसडर हैं Prasoon Joshi. Mace grooming brand Urban Gabru के ब्रांड एम्बेसडर हैं सूर्य कुमार यादव, अर्बन गबरू। नवी टेक्नोलॉजी के ब्रांड एम्बेसडर हैं M S Dhoni. Skechers India के ब्रांड एम्बेसडर हैं कृति सेनन।
स्विट्जरलैंड के फेडरेशन एम्बेसडर हैं नीरज चोपड़ा। बोरो प्लस क्रीम के ब्रांड एम्बेसडर हैं अक्षय कुमार। नेत्रहीन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के ब्रांड एम्बेसडर हैं युवराज सिंह। देसी सुपर फूड ब्रांड पिंटोला के ब्रांड एम्बेसडर हैं सूर्य कुमार यादव। वेबसाइट भारत माँ भारती के सपूत के गुडविल एम्बेसडर हैं Amitabh Bachchan. Footwear brand Vaakaro international के ब्रांड एम्बेसडर हैं अजय देवगन। गल्फ ऑयल के ब्रांड एम्बेसडर हैं स्मृति मंधाना। फायर बोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं विजय देवरकोंडा। बंधन बैंक लक्स कोजी के ब्रांड एम्बेसडर हैं सौरव गांगुली। हीरो मोटोकॉर्प कार्प के ब्रांड एम्बेसडर हैं रामचरण। मैक्स लाइफ इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर रोहित शर्मा और ऋतिक रितिका सजदेह। यूएई स्वास्थ्य सेवा बुर्जिल होल्डिंग्स के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान। पुण्यकोट दूत योजना के ब्रांड एम्बेसडर हैं किच्चा सुदीप। डाबर रेड पेस्ट का ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन। फास्ट ट्रैक के ब्रांड एम्बेसडर हैं सान्या मल्होत्रा। स्प्रिंग फिट मैट्रेस के brand ambassador Kareena Kapoor. Godrej consumer products के ब्रांड एम्बेसडर हैं शाहरुख खान। फैनकोड के ब्रांड एम्बेसडर हैं रवि शास्त्री। पोकरबाजी डॉट कॉम के ब्रांड एम्बेसडर हैं शाहिद कपूर। रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर हैं K L Rahul. Don startup Garuda aerospace के ब्रांड एम्बेसडर हैं एम एस धोनी। टाइटन रागा के ब्रांड एम्बेसडर हैं Alia Bhatt. French luxury brand Louis Vuitton की ब्रांड एम्बेसडर दीपिका पादुकोण। मेडिमेक्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं Katrina Kaif. Karnataka brain health initiative के ब्रांड एम्बेसडर हैं रॉबिन उथप्पा। फार्म इजी के ब्रांड एम्बेसडर हैं Aamir Khan. Cricket platform My Eleven Circle के ब्रांड एम्बेसडर हैं शुभम गिल और ऋतुराज गायकवाड़। वैश्विक फार्मा प्रमुख ल्यूपिन लिमिटेड के ब्रांड एम्बेसडर हैं मैरी कॉम। भारतीय एक्स एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के brand ambassador Vidya Balan. Games twenty four seven के ब्रांड एम्बेसडर हैं ऋतिक रोशन। डिश टीवी एवं हरक्यूलिस साइकिल के ब्रांड एम्बेसडर हैं ऋषभ पंत। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ गुरुग्राम तनिष्का और रिद्धिका कोटिया हैं। एडिडास का ब्रांड एम्बेसडर टेनिस खिलाड़ी Manika Batra. Gaming app A twenty three एवं थम्सअप का ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान। बिहार खादी एवं हस्तशिल्प के brand ambassador Manoj Tiwari.
एग्रीटेक स्टार्टअप कृषि नेटवर्क एवं फिनो पेमेंट बैंक के पंकज त्रिपाठी। बाटा इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर है Disha Patani. Health care platform Medbuddy एवं एमवे इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं Amitabh Bachchan. Meat company good dot एवं Tata A I A life insurance के ब्रांड एम्बेसडर हैं नीरज चोपड़ा। ऑनलाइन बीमा प्लेटफॉर्म रेनवे व्यू के ब्रांड एम्बेसडर हैं राजकुमार राव। बैंक ऑफ बड़ौदा के ब्रांड एम्बेसडर है शेफाली वर्मा। इजी माई ट्रिप के ब्रांड एम्बेसडर हैं विजय राज और वरुणा शर्मा। भारतीय मोबाइल एक्सेसरीज निर्माण ब्रांड यूनिक्स के ब्रांड एम्बेसडर हैं राजकुमार जसप्रीत बुमराह। किनारा कैपिटल के ब्रांड एम्बेसडर हैं रविंद्र जडेजा। अरुणाचल प्रदेश सरकार के ब्रांड एम्बेसडर हैं संजय दत्त। गुवी की ब्रांड एम्बेसडर हैं स्मृति मंधाना। ट्राइफेड आदि महोत्सव के ब्रांड एम्बेसडर हैं MC Mary Kom. Kids footwear brand Plato का ब्रांड एम्बेसडर हैं राहुल द्रविड़। साथ ही आगे देखते हैं, आगे है बंधन बैंक असम राज्य का ब्रांड एम्बेसडर हैं जुबीन गर्ग। फैशन ब्रांड डायर का ब्रांड एम्बेसडर हैं एमा राडुकानु। एशियन फिल्म महोत्सव 2021 का ब्रांड एम्बेसडर हैं इम्तियाज अली। कोविन स्विच कुबर के नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के ब्रांड एम्बेसडर हैं रणवीर सिंह। कोइंडे डी सिक्स का ब्रांड एम्बेसडर हैं Ayushmann Khurrana. Equities small finance bank के ब्रांड एम्बेसडर रानी रामपाल एवं स्मृति मंधाना। राष्ट्रमंडल बैंक के का ब्रांड एम्बेसडर हैं सेम कर। ग्लोबल वैक्सीन अभियान यूनिसेफ का ब्रांड एम्बेसडर है डेविड बेकम। उत्तराखंड के महिला बाल विकास विभाग का ब्रांड एम्बेसडर है वंदना कटारिया। राजस्थान के महिला बाल विकास विभाग का एम्बेसडर है अवनी लेखरा। फ्लोबिन नियो बैंक का ब्रांड एम्बेसडर है मनोज वाजपेयी। एक जिला एक उत्पाद योजना का ब्रांड एम्बेसडर है कंगना रानौत। मास्टर कार्ड का वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर है मैग्नस कार्लसन। ASICS के ब्रांड एम्बेसडर हैं जोसना चिनप्पा। ओले इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर हैं तारा सुतारिया। वॉच कंपनी फोजिल का ब्रांड वंडरशेफ के ब्रांड एम्बेसडर हैं कृति सेनन। कुछ जनगणना से संबंधित इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। देश की कुल जनसंख्या कितनी है? एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो आठ करोड़। विश्व की जनसंख्या भारत में है सत्रह पॉइंट पाँच करोड़। विश्व शिशु जनसंख्या जीरो से छः वर्ष आयु के सोलह पॉइंट चौवालीस करोड़। परसेंटेज में देखते हैं तो तेरह पॉइंट छः परसेंटेज।
दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर 2001 से 2011 अठारह पॉइंट उन्नीस करोड़ सत्रह पॉइंट सात परसेंटेज। जनसंख्या घनत्व तीन सौ बयासी प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर है। और लिंगानुपात देखते हैं तो नौ सौ तैंतालीस महिलाएं हैं एक हज़ार पुरुषों के ऊपर। साक्षरता की बात करते हैं तो तिहत्तर परसेंट है, लगभग ये चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंटेज है। तो ये हमारा सेकंड जो टॉपिक था वो कंप्लीट हुआ ब्रांड एम्बेसडर से संबंधित। अब देखते हैं नेक्स्ट नया टॉपिक। तीसरा टॉपिक है हमारा आर्थिक समीक्षक से संबंधित। इससे भी आजकल एग्जाम के अंदर बहुत क्वेश्चन बन रहे हैं, हर एग्जाम के अंदर काफ़ी फेवरेट टॉपिक हो गया है इकोनॉमिक्स का। इसके अंदर जो इम्पोर्टेंट डाटा है वो कवर करेंगे, जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है एग्जाम से रिलेटेड वो कवर करेंगे हम। आर्थिक सर्वेक्षण 21 और 22 को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 31 जनवरी 2021 को संसद में पेश किया। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 को प्रमुख आर्थिक सलाहकार संजीव सान्याल के नेतृत्व में एक टीम द्वारा तैयार तैयार तथा वर्तमान मुख्य आर्थिक सलाहकार अनंत नागेश्वरन द्वारा जारी किया गया था। मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं वो है अनंत नागेश्वर। आर्थिक समीक्षा 2021-22 का मूल विषय त्वरित दृष्टिकोण है, जो फीडबैक, वास्तविक निष्कर्षों की तत्काल निगरानी, व्यवहारिक प्रतिक्रियाओं, सुरक्षा संबंधी उपायों आदि पर आधारित है। अब देखते हैं आर्थिक समीक्षा परीक्षा उपयोगी जो इम्पोर्टेंट फैक्ट और तथ्य हैं उनको। वित्त वर्ष 22 और 23 में भारतीय अर्थव्यवस्था के 8 से 8.5% रहने का अनुमान है। 21 और 22 में भारतीय अर्थव्यवस्था को 9.2% बढ़ने का अनुमान जताया गया है। कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में 3.9% वृद्धि की संभावना है। उद्योग क्षेत्र में 11.9% और सेवा क्षेत्र में 8.2% की वृद्धि की संभावना जताई गई है। कोरोना महामारी से सेवा क्षेत्र सबसे अधिक प्रभावित हुआ है। 2021 के दौरान पूंजी व्यय में सालाना आधार पर 13.5% की वृद्धि हुई है। भारत अगले तीन साल तक सबसे तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था बनी रहेगी, ये अनुमान जताया गया है भारत की अर्थव्यवस्था को लेकर। 2021 के दौरान राजस्व प्राप्तियों को सड़सठ पॉइंट दो परसेंटेज की वृद्धि हुई। 2021 के दौरान सकल कर राजस्व में 50% से ज़्यादा बढ़ोतरी दर्ज की गई। 2021 और 22 की पहली छमाही में सकल पूंजी प्रवाह बढ़कर पैंसठ पॉइंट छः बिलियन डॉलर हो गया। इकतीस दिसंबर 2021 तक विदेशी मुद्रा भंडार छः सौ तैंतीस पॉइंट छः बिलियन डॉलर हो गया। ये फैक्ट याद रखना आप। भारत पर विदेशी ऋण सितंबर 2021 के अंत तक पाँच सौ तिरानवे पॉइंट एक बिलियन अमेरिकी डॉलर था।
नेक्स्ट है, केंद्र सरकार का ऋण दो हज़ार उन्नीस बीस में जीडीपी के उनचास पॉइंट एक से बढ़कर दो हज़ार बीस इक्कीस में जीडीपी का फिफ्टी नाइन पॉइंट तीन परसेंटेज हो गया। दो हज़ार इक्कीस बाईस में जीडीपी की तुलना में सामाजिक सेवाओं पर व्यय बढ़कर छः आठ पॉइंट छः परसेंटेज हुआ, जो चौदह और पंद्रह में बढ़कर छः पॉइंट दो परसेंटेज हो गया। भारत दुनिया में चीन, जापान और स्विट्जरलैंड के बाद चौथा सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा भंडारक देश है। इकतीस दिसंबर 2021 तक बैंक ऋण में नौ पॉइंट दो परसेंटेज की बढ़ोतरी हुई। पिचहत्तर प्रारंभिक सार्वजनिक निगम के माध्यम से एटी नाइन नवासी हज़ार छियासठ करोड़ रुपए जुटाए गए, जो पिछले एक दशक के किसी भी वर्ष से ज़्यादा है। इक्कीस बाईस में सीपीआई सी मुद्रास्फीति घटकर पाँच पॉइंट दो परसेंटेज रह गई। दो हज़ार इक्कीस बाईस में खाद्य मुद्रास्फीति औसतन दो पॉइंट नौ परसेंटेज के निचले स्तर पर है। नेक्स्ट है, दो हज़ार बीस इक्कीस में नीति आयोग ए सी ए सी डी जी इंडिया सूचकांक और डैशबोर्ड पर भारत और ओवरऑल स्कोर बेहतर होकर 66 पर पहुंच गया। उन्नीस और बीस में यह स्कोर साठ तथा दो हज़ार अठारह उन्नीस में सत्तावन था। भारत विश्व में दसवां सबसे बड़ा वेन क्षेत्र वाला देश है। अगस्त 2021 में प्लास्टिक कचरा प्रबंधन नियम 2021 अधिसूचित किए गए, जिसका उद्देश्य 2022 तक सिंगल यूज प्लास्टिक को समाप्त करना है। प्रधानमंत्री ने 2021 में ग्लासगो में आयोजित पक्षों के 26वें सम्मेलन कॉप 26 में उत्सर्जन में कमी लाने के लिए 2030 तक प्राप्त किए जाने वाले महत्वाकांक्षी लक्ष्य की घोषणा की। देश के कुल मूल्यवर्धन में अठारह पॉइंट आठ परसेंटेज इक्कीस और बाईस की वृद्धि हुई। इस तरह बीस और इक्कीस में तीन पॉइंट छः परसेंटेज और बीस और बाईस इक्कीस और बाईस में तीन पॉइंट नौ परसेंटेज की वृद्धि दर्ज की गई। सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना P M J K Y जैसी योजनाओं के मध्य से खाद्य सुरक्षा नेटवर्क कवरेज को और बढ़ा दिया है। उन्नीस और बीस में समाप्त होने वाले पिछले पाँच वर्षों में पशुधन क्षेत्र आठ पॉइंट पंद्रह परसेंटेज के सी ए जी आर से बढ़ा है। दो हज़ार इक्कीस के दौरान औद्योगिक उत्पादन सूचकांक बढ़कर सत्रह पॉइंट चार परसेंट हो गया है। दो हज़ार बीस इक्कीस में रेलवे पूंजीगत व्यय बढ़कर एक लाख पचपन हज़ार एक सौ इक्यासी करोड़ हो गया है और इक्कीस बाईस में इसे बढ़ाकर दो लाख पंद्रह हज़ार अट्ठावन करोड़ करने रुपए किया गया है। बीस और इक्कीस में प्रतिदिन सड़क निर्माण की सीमा बढ़कर छत्तीस पॉइंट पाँच किलोमीटर हुई। वर्ष इक्कीस बाईस में तेरह हज़ार तीन सौ सत्ताईस किलोमीटर सड़कों का निर्माण किया गया।
इक्कीस और बाईस की पहली छमाही के सेवा क्षेत्र के सोलह पॉइंट सत्रह बिलियन डॉलर से अधिक प्रत्यक्ष निवेश निवेश एफडीआई प्राप्त किए, जो भारत में एफडीआई प्रवाह का कुल चौवन परसेंटेज है। भारत अमेरिका और चीन के बाद विश्व में तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया है। चौवालीस स्टार्टअप्स के 2021 में यूनिकॉर्न दर्ज हासिल किया, जिससे यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स की कुल संख्या 83 हो गई है। 16 जनवरी 2022 तक कोविड नाइन्टीन टीके की एक सौ सत्तावन पॉइंट नाइन्टी फोर करोड़ खुराक दी जा चुकी है। कुल प्रजनन दर 2019-21 से घटकर दो हो गई है, जो 2015-16 में 2.2 थी। पाँच साल से कम शिशुओं की मृत्यु दर में भी कमी हुई है। जुलाई 2021 के जीएसटी संग्रह एक लाख करोड़ से ऊपर रहा। 2021 के दौरान कॉर्पोरेट का संग्रह 90 परसेंट की वृद्धि देखी गई। सार्वजनिक क्षेत्र में बैंकों का शुद्ध लाभ दो हज़ार बीस बीस इक्कीस के चौदह हज़ार छः सौ अट्ठासी करोड़ रुपए से बढ़कर दो हज़ार इक्कीस बाईस में इकतीस हज़ार एक सौ चौवालीस करोड़ रुपए हो गया। दिसंबर 2021 में उपभोक्ता मुद्रास्फीति पाँच पॉइंट छः परसेंटेज हुई और जल जीवन मिशन के तहत तिरासी जिले हर घर जल जिले बन गए हैं। तो ये कंप्लीट होता है हमारा इकोनॉमिक्स का आर्थिक समीक्षा का टॉपिक। अब देखते हैं नया टॉपिक, केंद्रीय बजट, केंद्रीय आम बजट बाईस तेईस के एक इम्पोर्टेंट फैक्ट हम कवर करेंगे इस इस टॉपिक में। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन लगातार चौथी बार एक फरवरी 2022 को पेपरलेस केंद्रीय बजट 2022 और 23 संसद में पेश किया। 2022-23 के लिए कुल बजट आकार उनचालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ रुपए का है। इस बजट में अगले 25 साल के लिए भारत एट the rate सौ के अमृतकाल में प्रवेश करते हुए चार प्राथमिकताओं में विकास पर जोर दिया। पहली प्राथमिकता है पीएम गति शक्ति योजना, दूसरी है समावेशी विकास, तीसरी है उत्पादकता में वृद्धि और निवेश, सनराइज अवसर, ऊर्जा संक्रमण और जलवायु कार्रवाई, चौथा है निवेश और वित्तीय मदद। अब देखते हैं, ये बताया गया है राजकोषीय प्रबंधन के बारे में। तो बजट का अनुमान इक्कीस बाईस में चौंतीस पॉइंट तिरासी लाख करोड़, संशोधन अनुमान है सैंतीस पॉइंट सात लाख करोड़। बाईस और तेईस में कुल अनुमानित व्यय उनचालीस पॉइंट पैंतालीस लाख करोड़ का। बाईस और तेईस में उधारी के अलावा कुल प्राप्तियां कितनी, बाईस पॉइंट चौरासी लाख करोड़। प्रभावी पूंजीगत व्यय है दस पॉइंट अड़सठ लाख करोड़, जीडीपी का चार पॉइंट एक परसेंटेज। राजस्व घाटा रहा दस पॉइंट अट्ठासी लाख करोड़, जीडीपी का चार पॉइंट सात परसेंटेज। राजस्व घाटा रहा तेईस और बाईस और तेईस का नौ पॉइंट नब्बे लाख करोड़, जीडीपी का तीन पॉइंट आठ परसेंटेज। राजकोषीय घाटा हुआ पंद्रह पॉइंट इक्यानवे लाख करोड़, जीडीपी का छः पॉइंट नौ परसेंटेज। राजकोषीय घाटा हुआ सोलह पॉइंट इकसठ लाख करोड़, जीडीपी का छः पॉइंट चार परसेंटेज।
प्राथमिक घाटा हुआ सात पॉइंट इक्कीस लाख करोड़, जीडीपी का दो पॉइंट आठ परसेंटेज। ये फैक्ट एज it is ऐसे कैसे पूछ लिए जाते हैं एग्जाम्स के अंदर, और खासकर एसएससी इनको बार बार पूछता है इन फैक्ट्स को। 2021 और 22 में भारत की आर्थिक विकास दर नौ पॉइंट ट्वेंटी सेवन परसेंट रहने का अनुमान है। तेईस, बाईस और तेईस में पूंजीगत व्यय के लिए परिव्यय पैंतीस पॉइंट चार परसेंट बढ़कर सात पॉइंट पचास लाख करोड़ तक पहुंच गया है, जो मौजूदा वर्ष में पाँच पॉइंट चौवन लाख करोड़ था। 2022 और 23 में परिव्यय सकल घरेलू उत्पाद का नौ दो पॉइंट नौ परसेंटेज रहेगा। आयकर स्लैब और दरों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारियों की कर कटौती की सीमा 10 परसेंट से बढ़ाकर 14 परसेंट कर दी गई है। डिजिटल करेंसी, क्रिप्टो करेंसी के इनकम पर 30 परसेंट कर लगाया जाएगा। इसके अलावा वर्चुअल करेंसी के ट्रांसफ़र पर एक परसेंट कर देना होगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से होने वाली आय का 15 परसेंट टैक्स लगेगा। कॉर्पोरेट सरचार्ज को 12 परसेंट से घटाकर सात परसेंट किया गया है। गैर सूचीबद्ध शेयरों पर सरचार्ज अट्ठाईस पॉइंट पाँच परसेंट से घटाकर तेईस परसेंट किया गया है। सरकार के प्राप्ति में विभिन्न मदों की साझेदारी, उधार एवं अन्य देय पैंतीस परसेंट है। जीएसटी सोलह परसेंटेज है। इसके साथ ही अन्य है जैसे निगम कर पंद्रह परसेंट, आयकर पंद्रह परसेंट, केंद्रीय उत्पाद शुल्क सात परसेंट, गैर कर राजस्व पाँच परसेंट, कस्टम पाँच परसेंट, गैर ऋण पूंजी प्राप्तियां हैं दो परसेंट की। सरकार के खर्चे निम्न प्रकार से हैं कि कर, खर्च सरकार किन चीज़ों के ऊपर खर्चे करती है, तो ब्याज भुगतान के ऊपर बीस परसेंट खर्चा होता है पूरी इनकम का। करों एवं शुल्क में राज्य का हिस्सा सत्रह परसेंट है। वित्तीय आयोग एवं अन्य अंतरण पर खर्चा कितना है, दस परसेंट। केंद्रीय क्षेत्र की स्कीम पर है पंद्रह परसेंटेज, केंद्रीय प्रायोजित स्कीम पर है नौ परसेंटेज, रक्षा पर है आठ परसेंट, सब्सिडी पर है आठ परसेंट और पेंशन पर है चार परसेंट। जितनी भी केंद्र सरकार पेंशन देती है उसके ऊपर। अन्य व्यय पर नौ परसेंटेज। चौदह क्षेत्रों में उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना के तहत साठ लाख नए रोजगार सृजित किए जाएंगे। आरबीआई बाईस और तेईस में डिजिटल रुपया प्रस्तुत करेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स पर लगने वाले टैक्स पर छूट मिलेगी। वहीं रत्न और आभूषण पर कस्टम ड्यूटी आयकर पाँच परसेंट कर दिया गया है। विभिन्न राज्यों के लिए पांच नदी जोड़ो परियोजना दमनगंगा, पिंजाल, पार तापी, नर्मदा, गोदावरी, कृष्णा, कृष्णा पेनार, पेनार और कावेरी नदियाँ। केन बेतवा लिंक परियोजना के लिए चौदह सौ करोड़ रुपया आवंटित किया गया है। इससे नौ पॉइंट जीरो आठ लाख हेक्टेयर जमीन को सिंचाई की सुविधा मिलेगी।
इसके अलावा उत्तर पूर्व परिषद के जरिए prime minister development initiative for north east region नामक नई योजना लाई जाएगी। विश्व स्तरीय इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए गति शक्ति मास्टर प्लान तैयार किया जाएगा। 2022 और 23 में पीपीपी मॉडल में चार संस्थाओं पर मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की शुरुआत की जाएगी। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक सुविधाओं के लिए 100 पीएम गति शक्ति कार्गो टर्मिनल्स की व्यवस्था की जाएगी। दुर्गम पहाड़ी क्षेत्रों के लिए राष्ट्रीय रोपवे विकास कार्यक्रम पर्वतमाला को पीपीपी मोड पर शुरू किया जाएगा। स्पेशल इकोनॉमिक्स जोन एक्ट में जल्द ही बदलाव किया जाएगा। एनिमेशन गेमिंग स्टॉक फोर्स का गठन किया जाएगा। 2022 और 23 में ई पासपोर्ट भी जारी किया जाएगा और 2022-23 में 25,000 किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग बनाए जाएंगे। इसके साथ ही नेक्स्ट फिर आगे है कि अगले तीन सालों में 400 नई वंदे भारत ट्रेनों का निर्माण किया जाएगा। सुरक्षा और क्षमता वृद्धि के लिए 2000 किलोमीटर से अधिक रेल नेटवर्क को स्वदेशी विश्व स्तरीय प्रौद्योगिकी कवच के तहत लाया जाएगा। वर्ष 2023 में राष्ट्रीय कंदन वर्ष के रूप में घोषित किया गया है। पाँच सालों में raising and accelerating M M M S M E performance programme शुरू किया जाएगा। मानसिक स्वास्थ्य के समाधान की दिशा में एक नेशनल टेलीमेंटल हेल्थ प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम के लिए एक ओपन प्लेटफॉर्म शुरू किया जाएगा। महिला बाल विकास मंत्रालय के अंतर्गत मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, संघर्ष आंगनवाड़ी और पोषण दो टू पॉइंट जीरो योजना के जरिए महिलाओं और बच्चों को एकीकृत लाभ प्रदान किया जाएगा। दो लाख आंगनबाड़ियों को सक्षम आंगनबाड़ियों में उन्नत उन्नयन किया जाएगा। साथ ही कोल गैसिफिकेशन तथा कोयले को रसायन में परिवर्तन करने के लिए चार नई प्राइवेट परियोजनाओं की बात कही गई है। 2022 और 23 में ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के में पीएम आवास योजना के तहत 80 लाख घरों के निर्माण को पूरा करने के लिए अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। अर्थव्यवस्थाओं में समग्र निवेश को प्रेरित करने के लिए राज्यों को एक लाख करोड़ आवंटित किया गया है। ये पचास वर्षीय ब्याज मुक्त ऋण राज्यों को दी जाने वाली सामान्य उधारी से अधिक है। वर्ष 2030 तक स्थापित सौर विद्युत का 280 गीगावाट लक्ष्य हासिल करने के लिए सौर मॉड्यूल के निर्माण के लिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए अतिरिक्त आवंटित किया गया है। रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए पूंजीगत खरीद बजट का 68 परसेंटेज घरेलू उद्योग के लिए निर्धारित किया गया है, जो 2021 में अट्ठावन परसेंट के मुकाबले अधिक है।
तीन पॉइंट आठ करोड़ घरों में हर घर जल नल से जल योजना के लिए साठ हजार करोड़ रुपए आवंटित किया गया है। राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य पारिस्थितिकी तंत्र के लिए एक खुला तंत्र तैयार किया जाएगा। कृषि ग्रामीण स्टार्टअप के वित्त पोषण के लिए कोष स्थापित किया जाएगा। पीएम ई विद्या के one class one TV channel कार्यक्रम का विस्तार 200 टीवी चैनलों तक किया जाएगा। बाईस और तेईस में विज्ञान के गणित में 750 वर्चुअल वर्चुअल लैब और सिचुएटेड लर्निंग इन्वायरमेंट के लिए 75 स्किल ई लैब की स्थापना की जाएगी। एक डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी। गेहूं और धान की खरीद के लिए छः पॉइंट तिरसठ करोड़ किसानों को दो पॉइंट सैंतीस लाख करोड़ रुपए का एमएसपी मूल्य का सीधा भुगतान किया जाएगा। भारत में रासायनिक मुक्त प्राकृतिक खेती को बढ़ावा दिया जाएगा। शुरू में गंगा नदी के सटे पाँच किलोमीटर की दाय की चौड़ाई तक के गलियारे वाले किसानों की ज़मीन पर ध्यान दिया जाएगा। आगे है फसलों में आकलन, भूमि रिकॉर्ड का डिजिटली डिजिटलीकरण, कीटनाशक एवं पोषक तत्वों के लिए किसान ड्रोन, भारतनेट परियोजना के तहत गाँव में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का ठेका दिया जाएगा। ग्रामीण और दूरदराज के क्षेत्रों में ब्रॉडबैंड सेवा की पहुंच के लिए यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड का पाँच परसेंट आवंटित किया जाएगा। बाईस और तेईस में साठ किलोमीटर लंबी आठ रोपवे परियोजनाओं के लिए संविदा प्रदान की जाएगी। उद्यम ई श्रम, एनसीएफ और असीम पोर्टल को आपस में जोड़ा जाएगा। तीस लाख एमएसएमई के आपातकालीन क्रेडिट लाइन गारंटी योजना के तहत अतिरिक्त कर्ज दिया जाएगा। ईसीएल एल जी एस को मार्च 2023 तक बढ़ाया जाएगा। ई सी एल जी एस के तहत गारंटी कवर को पचास हज़ार करोड़ रुपए बढ़ाकर कुल पाँच लाख करोड़ कर दिया जाएगा। सूक्ष्म एवं लघु उद्यमों को सूक्ष्म एवं लघु क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट के तहत दो लाख करोड़ रुपए का अतिरिक्त क्रेडिट दिया जाएगा। एक पॉइंट पाँच लाख डाकघरों को सौ परसेंट कोर बैंकिंग सिस्टम पर लाया जाएगा। अनुसूचित वाणिज्य बैंक पिचहत्तर जिलों में सेवेंटी फाइव डिजिटल बैंकिंग इकाइयाँ स्थापित करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय अधिकार क्षेत्र के तहत विवादों के समय पर निपटान के लिए अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र की स्थापना की जाएगी। हर बुनियादी ढांचे के समाधान जुटाने के लिए सॉवरिन ग्रीन बॉन्ड जारी किए जाएंगे। ताप विद्युत संयंत्रों में पाँच से सात प्रतिशत बायोमास प्लेट्स फायर किए जाएंगे। वार्षिक रूप से thirty eight M S M T carbon dioxide की बचत की जाएगी। सनराइज क्षेत्रों में सनराइज क्षेत्रों के लिए ब्लेंडेड निधियों का बढ़ावा दिया जाएगा। वर्ष 2022 और 23 में राज्यों के जीएसडीपी के चार परसेंट का वित्तीय घाटे का अनुमानित होगी, जिसका जीरो पॉइंट पाँच परसेंट विद्युत क्षेत्र के सुधारों में उपयोग किया जाएगा।
धारा 115 बीएमबी के तहत विनिर्माण एवं उत्पादन शुरू करने की अंतिम तिथि को एक साल के लिए बढ़ाकर 31 मार्च 2024 कर दिया गया। केंद्र सरकार का व्यय निम्न प्रकार से है कि यह आपको व्यय बता रखा है कि गवर्नमेंट कहाँ कहाँ कितना खर्च करती है। तो पेंशन पे इतना खर्च करती है, रक्षा पे इतना खर्च करती है, प्रमुख सब्सिडी इतना खर्च कर, कर, करती है। तो ये लगभग डाटा आपसे पूछा नहीं जाएगा, जो परसेंटेज डाटा है वही आपसे पूछा जाता है हर बार एग्जाम के अंदर। तो ये आपका बजट कंप्लीट होता है। अब देखते हैं केंद्र सरकार की योजनाएं, जो इम्पोर्टेंट योजनाएं हैं जो बार बार एग्जाम में पूछी जाती हैं, उनको कवर करेंगे इस वीडियो इस टॉपिक के अंदर। नमामि गंगे योजना ये स्टार्ट हुई थी 10 जुलाई 2014 को जल संसाधन मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य क्या था? गंगा नदी के संरक्षण एवं शुद्धि के लिए। सेकंड है आपकी प्रधानमंत्री जन धन योजना, शुभारंभ कब हुई थी? 28 अगस्त 2014 को वित्त मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य क्या था? सभी परिवारों में कम से कम एक बैंक खाता खोलना। 26 फरवरी 2020 तक अड़तीस पॉइंट अट्ठारह करोड़ खाते खोले जा चुके हैं और लाभ 2 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा तथा तीस हजार रुपये का जीवन बीमा भी किया गया है इसके द्वारा। फिर आपकी मेक इन इंडिया शुभारंभ हुआ था 25 सितंबर 2014 को। उद्देश्य क्या था? देश के मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देना। फिर नेक्स्ट है सांसद आदर्श ग्राम योजना, शुभारंभ हुआ था 11 अक्टूबर 2014 को जयप्रकाश नारायण के जन्मदिन पर। उद्देश्य क्या था? प्रत्येक सांसद द्वारा वर्ष 2019 तक 3 गांव तथा वर्ष 2024 तक कुल 8 गांवों को गोद लेकर विकसित करना। मिशन इंद्रधनुष अभियान क्या है? शुभारंभ कब हुआ था इसका? 25 दिसंबर 2014 को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य क्या था? 2020 तक संपूर्ण टीका टीकाकरण के लक्ष्य को प्राप्त करना। इस योजना के अंतर्गत 7 बीमारियां, अब ये 7 बीमारियां आपको याद रखनी है कौन कौन सी हैं। सिंपली पूछा जाता है कि इंद्रधनुष मिशन इंद्रधनुष अभियान के तहत कितनी बीमारियां सम्मिलित हैं, तो 7 बीमारियां। और 7 बीमारियां कौन कौन सी हैं? डिप्थीरिया, काली खांसी, टेटनस, पोलियो, टीबी, खसरा और हेपेटाइटिस बी के टीकाकरण का होगा। इसके साथ ही पहल योजना, पहल योजना शुभारंभ हुआ था 1 जनवरी 2015 को। उद्देश्य था एलपीजी सिलेंडर की सब्सिडी के पैसों को सीधे उपभोक्ताओं के बैंक खातों में भेजना। फिर है यह DBT direct benefit transfer of LPG की स्कीम भी कहलाता है। हद्द योजना शुभारंभ हुआ था 21 जनवरी 2015 को शहरी विकास मंत्रालय के द्वारा। Heredity heritage city development of argumentations योजना, उद्देश्य क्या था? देश के चयनित 12 शहरों के सांस्कृतिक धरोहर को फिर से जीवित करना। नेक्स्ट योजना है आपकी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना शुभारंभ हुआ था 22 जनवरी 2015 को महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य क्या था? लैंगिक समानता को बढ़ावा देना और लिंग अनुपात को कम करना, लिंग अनुपात को बढ़ाना। फिर नेक्स्ट योजना आपकी प्रधानमंत्री मुद्रा योजना शुभारंभ हुआ था 8 अप्रैल 2015 को। Mudra micro unit of development reference agency. उद्देश्य क्या था? सूक्ष्म उद्देश्यों के क्षेत्र में उद्योग उद्यमों के क्षेत्र में विकास के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करना। शिशु के तहत पचास हज़ार रुपये, किशोर के तहत पाँच लाख रुपये तथा तरुण के तहत दस लाख रुपये तक का लोन देने का प्रावधान है। उजाला योजना शुभारंभ हुआ था एक मई 2015 को। उजाला उन्नत Jyoti by affordable LED for all. उद्देश्य क्या था? बिजली की खपत को कम करने के लिए एलईडी बल्बों को कम मूल्य पर वितरित करना। नेक्स्ट आपकी अटल पेंशन योजना शुभारंभ हुआ था 9 मई 2015 को वित्त मंत्रालय के द्वारा। इस योजना के अंतर्गत 18 से 40 वर्ष की आयु वर्ग का कोई भी व्यक्ति अपने द्वारा बैंक में जमा किए गए रुपए के आधार पर एक से पाँच हज़ार रुपये तक पेंशन प्राप्त कर सकता है। अमृत योजना क्या थी? शुभारंभ हुआ था चौबीस जून 2015 को। इस योजना के अंतर्गत 100 स्मार्ट सिटी बनाने तथा 500 शहरों में आधारभूत सुविधा का विकास करना और 2022 तक शहरी इलाकों में सभी के लिए घर बनाने की योजना शामिल है। नेक्स्ट आपकी स्मार्ट सिटी मिशन शुभारंभ 25 जून 2015 को। उद्देश्य क्या था? 100 शहरों का चयन कर विकास करना। सिंगापुर के सहयोग से। प्रधानमंत्री आवास योजना शुभारंभ कब हुई थी? 25 जून 2015 को। उद्देश्य क्या था? 2022 तक 2 करोड़ नए घरों का निर्माण करना। नेक्स्ट आपकी डिजिटल इंडिया मिशन शुभारंभ हुआ था 1 जुलाई 2015 को। उद्देश्य क्या था? सभी सरकारी सेवाओं को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से जनता को उपलब्ध कराना। नेक्स्ट योजना है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना शुभारंभ हुई थी 1 जुलाई 2015 को। उद्देश्य क्या था? किसानों को कृषि हेतु पानी उपलब्ध कराना। नेक्स्ट है स्किल इंडिया मिशन शुभारंभ हुआ था 15 जुलाई 2015 को। उद्देश्य क्या था? 2022 तक देश के युवाओं को कौशल विकास करना। नेक्स्ट योजना दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना शुभारंभ हुई थी 25 जुलाई 2015 को की गई थी। उद्देश्य क्या था? सभी गांवों को विद्युतीकरण करना, वितरण कंपनियों को वित्तीय स्थिति में सुधार एवं उचित मॉनिटरिंग करना। नेक्स्ट आपकी सागरमाला परियोजना शुभारंभ हुआ था इकतीस जुलाई 2015 से। उद्देश्य क्या था? बंदरगाहों का विकास तथा उन्हें सड़क रेल परिवहन से जोड़ना। नेक्स्ट है उदय योजना शुभारंभ हुआ था पाँच नवंबर 2015 को कोयला एवं ऊर्जा मंत्रालय द्वारा। उदय उज्ज्वला डिस्कॉम एश्योरेंस योजना, उद्देश्य बिजली वितरण करने वाली कंपनियों का वित्तीय सुधार एवं घाटों से उबारना। इस योजना से जुड़ने वाला पहला राज्य झारखंड था। नेक्स्ट है श्याम श्याम प्रसाद मुखर्जी रूर्बन मिशन, स्टार्ट हुआ था 22 फरवरी 2016 को। उद्देश्य क्या था? गांवों को क्लस्टर आधारित विकास। नेक्स्ट आपकी सेतु भारत योजना शुभारंभ हुआ था चार जून चार मार्च 2016 को केंद्रीय सड़क एवं परिवहन मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य क्या था? राष्ट्रीय राजमार्गों को रेलवे क्रॉसिंग रहित बनाने के लिए अंडर ओवर या अंडर ब्रिज का निर्माण करना। स्टैंड अप इंडिया शुभारंभ हुआ था पाँच अप्रैल 2016 को वित्त मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य कैसा क्या था? अनुसूचित जाति जनजातीय महिला उद्यमियों को नई कंपनियों स्थापित करने हेतु दस लाख से एक करोड़ तक का ऋण उपलब्ध कराना। उड़ान योजना शुभारंभ हुआ था सत्ताईस अप्रैल 2017 को। पूरा नाम उड़े देश का आम नागरिक, देश के आम नागरिक को सस्ती हवाई यात्रा करवाना। नेक्स्ट आपका दीक्षा पोर्टल शुभारंभ पाँच सितंबर 2017 को मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। यह पोर्टल शिक्षकों को ट्रेनिंग देने और सशक्त बनाने में सहायक है। फिर आपका प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुभारंभ हुआ था एक मई 2016 से। उद्देश्य बीपीएल परिवार को मुफ्त में एलपीजी गैस उपलब्ध कराना। नेक्स्ट है वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना शुभारंभ हुआ था एक जनवरी 2017 को भारतीय जीवन निगम एलआईसी द्वारा। उद्देश्य साठ वर्ष और इससे अधिक आयु वरिष्ठ नागरिकों को गारंटी ब्याज पर दस वर्षों के लिए आठ परसेंट होगी। दीनदयाल उपाध्याय स्पर्श योजना शुभारंभ तीन नवंबर 2017 को। इसमें था छठवीं से नौवीं क्लास के स्कूल के बच्चों को डाक टिकट संग्रह में रुचि बढ़ाने के उद्देश्य से आरंभ की गई एक छात्रवृत्ति योजना है। प्रधानमंत्री वय वंदन योजना शुभारंभ 21 जुलाई 2017 को। उद्देश्य 60 वर्ष या इससे अधिक आयु वर्ग के वरिष्ठ नागरिकों को मानसिक पे मासिक पेंशन विकल्प चुनने पर 10 वर्षों हेतु 8 प्रतिशत की गारंटी शुदा रिटर्न। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना सौभाग्य शुभारंभ हुआ था 25 सितंबर 2017 को विद्युत मंत्रालय के द्वारा। उद्देश्य देश के सभी घरों का विद्युतीकरण सुनिश्चित करना। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत के तहत शुभारंभ तेईस सितंबर 2018 को झारखंड की राजधानी रांची से। उद्देश्य गरीब परिवारों के लिए पाँच लाख तक का केस रहित स्वास्थ्य सुविधा निःशुल्क उपलब्ध कराना। पीएम किसान सम्मान निधि योजना शुरुआत हुई थी चौबीस जनवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। उद्देश्य देश के सभी किसानों को छः हज़ार रुपये प्रत्यक्ष आय सहायता। यह सहायता दो दो हज़ार रुपये की तीन समान किस्तों में किसानों के खाते में सीधे अंतरित की जाएगी।
प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना शुभारंभ हुई थी पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को। योजना के पात्र अठारह से चालीस वर्ष के असंगठित क्षेत्र के श्रमिक जिनकी मासिक आय पंद्रह हज़ार रुपये या उससे कम है। लाभ साठ वर्ष की आयु होने पर तीन हज़ार रुपये की मासिक पेंशन। नेक्स्ट आपका किसान मानधन योजना बारह सितंबर दो हज़ार उन्नीस को रांची झारखंड से स्टार्ट हुई थी और लाभ हुआ साठ वर्ष की आयु होने पर न्यूनतम रुपये तीन हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन। अग्निपथ योजना योजना अट्ठारह जून 2022 को स्टार्ट हुई थी। योग्यता दसवीं और बारहवीं पास, ये आयु सत्रह पॉइंट पाँच से साढ़े सत्रह साल से इक्कीस और तेईस वर्ष बढ़ा के कर दी गई थी इसको इस साल। इस योजना के तहत युवाओं को चार साल के लिए तीनों सेनाओं जल, थल और वायु में भर्ती किया जाएगा, जिन्हें अग्निवीर कहा जाएगा। चार साल पूरे होने पर अग्निवीरों को सेवा निधि पैकेज के तहत ग्यारह पॉइंट इकहत्तर लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा। सेवा समाप्ति पर अग्निवीरों को सीएपीएफ और असम राइफल में दस परसेंट आरक्षण दिया जाएगा। साथ ही मेरिट के आधार पर पच्चीस परसेंट अग्निवीरों का चयन स्थायी रूप से किया जाएगा। और ये कुछ योजनाएं जो स्टार्ट कब हुई और इनका शुरुआत किस नाम से थी और कब ये इस शुरुआत हुई थी। तो हम स्टार्ट करते हैं 2022 की योजनाओं को, क्योंकि अधिकतर वो योजनाएं आपसे पूछी जाएंगी आने वाले टाइम में। तो हम 21 से स्टार्ट कर लेते हैं। 21 की जो योजनाएं थी 21 से लेकर 22 तक। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 15 जनवरी 2021 को, ग्राम उज्ज्वला योजना उन्नीस मार्च 2021 को, जल शक्ति अभियान कैच the rain 22 मार्च 2021 को, जय सहकार कार्यक्रम 13 अप्रैल 2021 को, युवा पीएम योजना उनतीस मई 2021 को, पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना उनतीस मई 2021 को, सह कार्यक्रम 4 जून 2021 को, सुरक्षित हम सुरक्षित तुम अभियान 8 जून 2021 को, जान है तो जहान अभियान 21 जून 2021 को, N I P U N Bharat कार्यक्रम 3 जुलाई 2021 को, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना टू पॉइंट जीरो दस अगस्त 2021 को, आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन 27 सितंबर 2021 को, स्वच्छ भारत मिशन शहरी 2.0 1 अक्टूबर 2021 को, अमृत 2.0 1 अक्टूबर 2021 को, पीएम मित्र योजना 6 अक्टूबर 2021 को प्रारंभ हुई। प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना ये पूछा जाएगा आपसे 13 अक्टूबर 2021 को स्टार्ट हुई। स्वनिधि से समृद्धि योजना 12 अप्रैल 2022 को, अग्निपथ योजना 14 जून 2014 को। तो ये थी भारत सरकार की इंपॉर्टेंट योजनाएं जो आपको याद रखनी है।
ये नया टॉपिक आर्थिक परिदृश्य के अंदर इकोनॉमी सेनोरिया के अंदर देखते हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट इकोनॉमी से संबंधित। सीईबीआर के अनुसार वर्ष 2035 तक भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। हाल ही में विश्व बैंक ने दो बाईस और तेईस में भारत की जीडीपी वृद्धि दर छः पॉइंट नौ परसेंटेज रहने का अनुमान बताया था। यह अब ये इंपॉर्टेंट है, विश्व बैंक ने कितनी बताई, ये आपसे फैक्ट पूछा जाएगा एग्जाम में। सौ अरब डॉलर प्रेषण प्राप्त करने वाला पहला देश भारत बन गया है। हाल ही में भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता रूस बन गया है। हाल ही में यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड का समर्थन करने वाला पहला पेमेंट गेटवे रेजर पे बन गया है। भारत का पहला गोल्ड एटीएम हैदराबाद में खोला गया है। हाल ही में आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने पहला स्टिकर आधारित debit card first first app launch किया है। रूस भारत के लिए उर्वरकों का सबसे बड़ा आपूर्तिकर्ता बन गया है। भारत स्टील का विश्व का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक बन गया है। 28 अक्टूबर को विदेशी मुद्रा भंडार बढ़कर पाँच सौ इकसठ पॉइंट जीरो आठ अरब डॉलर पर आ गया है। जर्मन स्टेटिटा इन्फोग्राफिक के अनुसार भारतीय रक्षा मंत्रालय ने दो पॉइंट बानवे मिलियन कर्मचारियों के साथ दुनिया का सबसे बड़ा नियोक्ता बन गया है। दो हज़ार उनतीस तक भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। मछली उत्पादन के मामले में भारत विश्व के तीसरे स्थान पर है। भारत दुनिया का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक, उपभोक्ता और दूसरा सबसे बड़ा चीनी निर्यातक बन गया है। ब्रिटेन को पछाड़कर भारत दुनिया का पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था बना है। गौतम अडानी दुनिया के तीसरे सबसे अमीर आदमी बन गए हैं। भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय bullion exchange second B X launch किया गया है। दक्षिणी कोरिया में विश्व की सबसे कम प्रजनन दर जीरो पॉइंट आठ एक दर्ज हुई है। एडलवाइस एमएफ ने भारत का पहला गोल्ड और सिल्वर फंड पेश किया है। हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक ने उत्सव सावधि जमा योजना शुरू की है। ये पूछा जाएगा आपसे, कौन सी उत्सव सावधि जमा योजना कौन से बैंक ने स्टार्ट की है। 2026 और 27 तक भारतीय बाजार में 100 परसेंटेज इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन होंगे। संयुक्त राष्ट्र के अनुसार भारत 2023 तक सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश होगा। एफडीआई प्राप्तकर्ताओं फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में भारत सातवें स्थान पर है। देश शीर्ष देश पर अमेरिका है। भारत को वर्ष 21 और 22 के दौरान तिरासी पॉइंट सत्तावन अरब डॉलर का एफडीआई प्राप्त हुआ। रूस इराक के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन बना है। अमेरिका व चीन के बाद भारत दुनिया का तीसरा बड़ा तेल आयातक देश है। वर्ष 2021 और 22 में अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार रहा।
एप्पल को छोड़कर सऊदी अरामको बनी दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी। भारत 2021 में प्रेषण कर प्रेषण का दुनिया का सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता बन गया है। वित्त वर्ष 2022 में भारत का व्यापार घाटा 88 परसेंटेज रहा। नेक्सा ने पहला क्रिप्टो समर्थित भुगतान कार्ड नेक्सा कार्ड लॉन्च किया। एक्सिस बैंक को Asian bank of the year से सम्मानित किया गया है। H D F C mutual fund पर लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी पहल शुरू की गई है। एक्सिस बैंक का हाउस वर्क is work परियोजना शुरू की है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ओडिशा में प्रोजेक्ट बैसाखी लॉन्च किया है। यूपीआई से ऋण निवेश की सीमा सेबी ने पाँच लाख रुपए की है। भारत विश्व स्तर पर अरबपतियों की आबादी में तीसरे स्थान पर है। नेपाल भारत के यूपीआई प्रणाली को अपनाने वाला पहला देश बन गया है। जेपी मॉर्गन मेटावर्स में प्रवेश करने वाला पहला बैंक बन गया है। कर्नाटक बैंक को डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन अवार्ड डीएक्स 2021 दिया गया है। डीबीएस बैंक को इंडियन बेस्ट इंटरनेशनल बैंक 2021 का अवार्ड दिया गया है। एलआईसी को विश्व स्तर का सबसे पर सबसे मूल्यवान बीमा ब्रांडों में दसवां स्थान मिला। पेटीएम ने भारत का पहला बुद्धिमान संदेशवाहक पॉप्स पेश किया है। टाटा सन्स को एयर इंडिया का अठारह हज़ार करोड़ में औपचारिक हस्तांतरण मिला है। एप्पल तीन बिलियन बाजार तीन बिलियन डॉलर बाजार मूल्य प्राप्त करने वाली पहली कंपनी बन गई है। एचडीएफसी ने मुंह बंद रखो अभियान का दूसरा संस्करण शुरू किया, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है एग्जाम में। एसबीआई ने पेंशन भोगियों हेतु वीडियो लाइफ सर्टिफिकेट सेवा शुरू की है। पीएनबी ने ग्राहक आउटरीच कार्यक्रम के तहत सिक्स एस अभियान शुरू किया है। आरबीआई के अनुसार गुजरात भारत का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब है। नेक्स्ट है आपका एशिया मनी एचडीएफसी ने भारत में सबसे उत्कृष्ट कंपनी चुना है। हाल ही में केंद्र सरकार ने डूबे ऋणों के प्रबंधन के लिए भारत ऋण समाधान कंपनी लिमिटेड की स्थापना की है। विश्व बैंक ने डूइंग बिजनेस ने रिपोर्ट के प्रकाशन को बंद किया है। हाल ही में कांडला पहला ग्रीन विशेष आर्थिक क्षेत्र बन गया है। पीएम मित्र पार्क योजना हेतु चौवालीस सौ पैंतालीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। गाजियाबाद नगर निगम द्वारा भारत का पहला ग्रीन बॉन्ड जारी किया गया है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड ने भारत का पहला यूरो ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज भारत का पहला क्रिप्टो यूनिकॉर्न बन बना। बंधन बैंक ने सशस्त्र सशस्त्र बलों के लिए शौर्य सैलरी अकाउंट शुरू किया है।
केंद्र सरकार ने कर्मचारियों ने महंगाई भत्ते को अट्ठाईस परसेंट से इकतीस परसेंट कर दिया गया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने निर्यात को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए लखनऊ में उभरते सितारे फंड का शुभारंभ किया है। कुछ महत्वपूर्ण एजेंसियों की रेटिंग और उनके अनुमान। मूडीज रेटिंग एजेंसी कितनी रही जीडीपी के अनुसार? इक्कीस और बाईस में आठ पॉइंट आठ थी और बाईस और तेईस के लिए चार पॉइंट पाँच पॉइंट चार परसेंटेज। क्रिसिल एजेंसी ने बाईस और तेईस की बताई है सात point zero percentage. Fitch rating agency ने इक्कीस और बाईस के लिए आठ पॉइंट चार परसेंटेज और बाईस और तेईस के लिए आठ पॉइंट पाँच percentage. India rating and research ने बाईस और तेईस के लिए बताई है सात पॉइंट से सात पॉइंट दो परसेंटेज। इकरा रेटिंग एजेंसी ने बताई है सात पॉइंट दो परसेंटेज। आईएमएफ अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने इक्कीस और बाईस के लिए नौ परसेंटेज बताई थी और बाईस और तेईस के लिए थोड़ी सी कम करके सिक्स पॉइंट एट परसेंटेज बताई है। विश्व बैंक ने इक्कीस और बाईस के लिए आठ पॉइंट तीन परसेंटेज और बाईस और तेईस के लिए छः पॉइंट नौ परसेंटेज। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एन एस ओ आठ पॉइंट नौ परसेंटेज इक्कीस बाईस के लिए और अनुमान लगाया है बाईस और तेईस के लिए तेरह पॉइंट पाँच परसेंटेज का। संयुक्त राष्ट्र ने इक्कीस और बाईस में छः पॉइंट पाँच पाँच परसेंटेज और बाईस और तेईस के लिए चार पॉइंट पाँच परसेंटेज। तो इस वीडियो सीरीज में हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन कवर कर लिए हैं। नेक्स्ट सीरीज हम लेके आएंगे स्पोर्ट्स से संबंधित, जिसके अंदर स्पोर्ट्स के जितने भी टूर्नामेंट हुए हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं इन्हीं पिछले साल दो हज़ार बाईस के अंदर, उन सबको कवर करेंगे एक सिंगल वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना और चैनल के ऊपर पहली बार है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो को बार बार आप देखोगे तो आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे और यहाँ से आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे करंट अफेयर से। अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।